एक ओल्ड मैन और एक यंग लड़की ये दोनों बातरू में फ़र्च जाते है ओल्ड मैन एक जनरलीस था और इसके इंटर्विवे लड़की लेना चाहती थी पर उसके इंडेंशन कुछ अलगी थे हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको मैंटरिद 1987 ये 2011 की एक फ्रेंच मूवी एक्स्प्लेंट करने वाला हूँ ये काइंड ओफ हैंग आउट मूवी है तो इसके कन्वेसेशन को आप रिलाक्स करकर कुछ खाते हुए एंज्वाय कर सकते हो बीना किसी दरीके एक्स्प्लेशन स्टारट करते है मूवी स्टारट होती है और हम हमारे में गार्यक्र को 1 जिसका नाम है मीगल रहता है मैंने उसके बारे में आर्टिकल लिखा पर इसके बाद ही उसकी डेट हो गई थी तो हमने वो पब्लीश नहीं किया वो और उसका पब्लीश रहे बहुत ही क्लोज थे एंजला बुछती है कि ऑफिस में सबसे तुम क्लोज थे मेगल गयता है एक जगा पर अगर तुम 25 उरस तक काम करो तो सिर्फ एक दूसरे को मारना ही बाकी रहता है मिगल है बहुत ही स्टेट फोरोड उसे जो जाई होता है इसके बारे में बोल देता है इस टाइप का गैरेक्टर है एंजला ने कोका कोला और गया था इसकी एक स्रीप उसने उससे मांग लिए मिगल को जो गयता है तुम्हारा आर्टिकल बहुत ज्यादा लौंग है अगर तुम्हें पब्लिश होना है तो इस जरा शॉर्ट होना चाहिए एंजला ने मिगल की राइटिंग स्टाइल भी कौपी की थी तो गहता है तुम्हारी वर्टिंग स्टाइल जरा यूनिक होनी चाहिए तुम्हारे वर्ड्स लोगों को पिंच करने चाहिए तब ही आर्टिकल पर्फेक्ट बनता है वर्ट कैसे करना है यह कोई भी सिखा नहीं सकता यह अंदर से आना चाहिए यही रिजन था एंजला ने अपने कॉ जो विकेंड के लिए बाहर गया हुआ है तुम्हें कॉल करने से पहले मैंने चावी उससे ले ली थी इसके बाद मैंने मेरा लग ट्राइक किया मिगेल एंजला को अपने साथ वहा लेकर जाना चाहता था उससे कहता है इंटर्व्यू लेते बद हमारे बीच कोई भी डिस् यहाँ बर अलग-अलग पेंटिंग्स पड़ी हुई थी तो मिगेल कहता है पेंटिंग ये आर्ट फार्म मुझे बहुत अच्छा लगता है जब आप पेंटिंग करते हो उसके बाद भी कलर्स को स्मेल कर बाते हो फीजिकली इसे एंजॉय कर बाते हो पर राइटिंग का उ इसे इंट्रेस चला जाता है उसने फिर उसे कपड़े निकालने के लिए उसका मानना था कि एंजला उससे कुछ सिखने वाली है तो उसके बदले में उसे भी कुछ मिलना चाहिए वो उसे चलेरली बोल देता है कि मुझे जो चाहिए कि मैने तुमें बता दिया है इसे बाद उसका कुछ हुआ तो इसके बारे में लिखने वाला है एंजला को ज़रा अनकमफडेबल लगा तो यहां से वह चली जाती है थोड़ी देर में माइंड चेंज गर कर फिर से वह वापस आगी उसने अपने कपड़े निकाले मेगल ने अपने फ्रेंड की कलर लेकर उसके यहां से जाना है यह सब नहीं कर सकती है मेगल को यह बात सुन कर भूरा लगा पर एंजला जब यहां से जा रही थी तो बातरूम का डोर ही ओपन नहीं होता यह दोर खराब था पर मेगल का फ्रेंड उससे बताना भूल गया था एंजला इसे खोलने का बहुत ट्राय करती है मिगेल ने भी ट्राय किया पर दोनों से खुल नहीं पाता एंजला बाथरूम की छोटी सी खिड़की से हेल्प मागने की कोशिश करती है पर मिगेल ने उसे कहा कि प्लीज ऐसा कुछ भी मत करो अगर हम दोना एक साथ पकड़े गए तो तमाश हो जाएगा वो एक फेमस राइटर है तो इस स्कैंडल भी बन सकता है मिगेल ने कहा कि मेरा फ्रेंट दो दीन तक वापस नहीं आएगा इतने टाइम में उसकी वाइप पुलिस को कॉल कर देगी एंजला कहती कि मेरे पैरंस उससे पहली ज़रा ज़ादा वरीड हो जाएंगे यह इन दोनों के लिए ब्रॉल्म थे तो फिर से खिटकी से आवाज लगाने लग जाते है पर इने कोई भी सुन नहीं पा रहा था मिगेल कहता है हमारी सिचुएशन बहुत ही अजीब है एक तो कॉमेडी हो सकती है या फिर ट्रैजेडी एंजला ने का कि अगर हम सेफ लिए हाँ से निकल गए तो एक कॉमेडी होगी अगर मेरे पैरेंट्स को यह पता जल क्या तो एक ट्रैजेडी में कनवर्ड हो जाएगी मिगेल पुछता है कि तुम्हारे फादर क्या करते है एंजला ने का क्यों मिलिटरी में है उनका नाम उसने उसे बता है तो मिगेल उन्हें जानता था एंजला की बड़ी सिस्टर को भी हो जानता है उन दोनों में 17 एयर्स का डिफरेंस है मिगेल कहता है कि जब वो एक्टिंग ग्लास में थी तो हम दोनों फ्रेंड्स हुआ करते थे वो एक्चॉल में उसे लाइक करता था पर उन दोनों के बीच में कुछ भी नहीं हुआ मिगेल बहुत ही वरीड था कि उसके वाइफ पुलिस को बुला लेगी उसे एक राइटर के स्टोरी याद आए राइटर हमेशा अपनी वाइफ पर चीट करता था एक दिन वो घर पर ही नहीं आया उसके वाइफ को पता था क्यों किसी और लड़की के साथ है फिर भी उसने पुलिस को कॉल कर दिया कहा कि टेरिरिस्ट लोगों ने मेरे हस्बन को किड्नाप कर लिया है जब वो राइटर नेक्स दिन उठा तो अपने आपको उसने डारेक्ली निउस पर पाया यह सब बहुत ही फणी बन गया था उसकी वाइफ ने उसे एक लेसन टीच करने के लिए सब किया था मेगिल कहता है कि तुम्हारी डाड और सिस्टर में कभी भी बनती नहीं थी वो अमेशा फाइट करते थे एंजला ने का क्यों अब भी करते है एक्चुली अगेफ एंजला ने अपनी सिस्टर से ही मेगिल का नंबर लिया था मेगिल कहता है एक बार मैंने उसे बताया था कि मैं उैसे लाइक करता हूँ और उसने मुछे रीजेक कर दिया था अगर उसे पता चला कि हम दोने किस situation में है तो मैं वर्णर करता हूँ कि वो करेगी क्या आज कल एंजला की sister ये बड़ी actress बन चुकी है एंजला कहती है कि मेरी sister को लगता है कि तुम बहुती overrated writer हो मिगल को सुनकर बुरा लगा पर हो कहता है एक overrated writer ही इसको अपना career बना सकता है एंजला बुशती है लोग क्या कहते है कि तुमें इससे कुछ भी फरक पड़ता है मिगल बुशता है कि अब भी तुम मेरा interview ले रही हो मैं तुमें सब answers दूँगा पर ये interview किस तरीके से end होती है इस पर ही depend करेगा उसे touch करने वाला था पर एंजला उसे दूर जा कर वेटी एंजला कहती है तुमारे novice बहुत ही अजीब तरीके से थे पर फिर भी उन्हें बहुत सारे awards वगिरा मिले है मिल कहता है नौवे लिखते हो लोग बहुत ही ज़़ा टाइम लेते मैंने इसे professional ही लिखा था हर रोज में कुछ target रखकर इसे complete कर ही डालता था मिल एंजला से कहता है कि फिर से try कर कर देखो तुमारी आवाज सुनकर तुम्हें help करने के लिए कोई भी आदमी आ सकता है सुन्दर लड़की देखे नहीं और हर आदमी उसे help करना चाहता है आवाज देने के बाद भी उसे कोई भी सुन नहीं रहा था मिल फिर से एंजला के पास आ गया उसे कहती है मुझे सिर्फ यहाँ से जाना है उसके साथ कुछ भी नहीं करना चाहती आजला फिर से डोर को open करने की कोशिश करती है मिल कहता है कि जब अभी यंग होती हो तो लगता है कि इस life में कुछ point है वो अपनी life कुछ अलग तरीक से जी लेंगे पर बात में पता चलता है कि life में बहुत सारी चीज़े pointless थी इसमें कोई भी meaning नहीं था हर एक की कोई ना कोई तो priority होती है मिल अगेल अगेला से पुछता है कि आज Saturday है अगर तुम घर पर होती तो क्या करती क्या अपने friends के साथ बाहर जाती अगेला को इस सब चीज़े पसंद नहीं है वो गहती है कि मैं books read करती मिल को जो books पसंद है यही अगेलाने भी पड़ी हुई है पर मिल गहता है हम दोनों के views इस पर बहुत ही अलग-अलग होंगे जैसे कि classical music और एक rock band में difference होता है मिल ने फिर यही toilet किया वो गहता है प्यार के बारे में लोगों ने बहुत सारी चीज़े लिखी है और बाकी चीज़ों के बारे में कोई भी नहीं लिखता यह लोगों को जाधा resonate करती है अबने writing में इन चीज़ों का तुमें ध्यान रगना चाहिए मिल अफ frustrated हो रहा था वो गहता है हम दोनों ही आए हम दोनों में एक tension है अगर हम कुछ भी नहीं करते तो tension बढ़ता जाएगा सब कुछ हो जाने के बाद शायद हम एक दूसरे को desire नहीं करेंगे पर फिर भी attraction बहुत ही important है मिगेल भी अब जल्दी से जल्दी यहां से निकलना चाहता था उसे बुरा लगता है कि वो सोच क्या रहा था वो एक old man है कोई भी young लड़ की उसके साथ intimate नहीं हो सकती वो कहता है कि मेरी wife को मैं बहुत प्यार करता हूँ पर फिर भी कभी कभी आपको isolation की जरूरत होती है हम दोने यहां पर इस तरीके से एक साथ है अगर हमारे बीच में कुछ भी नहीं हुआ पर फिर भी लोगों को लगेगा यह कुछ ना कुछ तो हुआ है यह उसे एक tragedy की तरह लगता है एंजला फिर उसके पास आ गए और यह दोनों intimate हो जाते है इसके बाद एंजला को थोड़ी सी भूक लगी थी इस पर मेगिल कहता है मुवीज में मुझे लोगों को कुछ ना कुछ खाते देखना अच्छा लगता है उसने अभी अभी एक action movie देखी थी जो बहुत ही fast थी पर अचानक से उसमें एक आदमी का खाना खाते होए scene आ गया उसे लगता है कि उस scene में एक piece था एक reality थी वो बताता है यह writing भी इसी तरीके से होती है जिस तरीके से जो भी facts है हमें उस तरीके से बताने चाहिए जितना आप real लिखोगे उतना ही लोगों को अच्छा लगेगा एंजला अपनी writing से world change करना चाहती थी पर मिगेल कहता है वैसा कुछ भी नहीं होता तुम सिर लोगों के लिए अच्छा लिखने का try कर सकती हो बाकि कुछ भी तुमारे हाथ में नहीं मिगेल की view से बहुत सारे negative होते है वो एंजला से हमेशा इस तरीके से बात कर रहा था कि उससे बहुत ही जादा छोटी है वो almost एंजला को डाट रहा है इस तरीके से उससे बात कर रहा था एंजला को इस पर गुसा आ गया वो गयती ही मुझे सब लोग इसी तरीके से ट्रीट कर दिया तुम सिर्फ बड़े हो तुमें experience है इसका मतलब यह नहीं कि तुम सही हो तुमें क्या लगता है यहाँ वर मेरा आना यह तुमने चूज किया था मैं भी तुमें चूज कर सकती हो शायद मुझे भी कुछ न कुछ different चाहिए था इसलिए मैं यहाँ पर आई एंजला का गुसा शान्त होने के बाद मिगेल कहता है कि इसे को आवाज लगा कर देखो पर फिर भी कोई भी सुन नहीं पा रहा था एंजला कहती है कि जब मैं छूटी थी तो इस तरीके से pretend करती थी यह मैं एक celebrity हो मेरा interview चल रहा है और आईनी के सामने हमेशा ऐसी देखती रहती थी मिगेल कहता है लोग अपने आपको जैसे है इस तरीके से accept नहीं कर बाते इसलिए कुछ न कुछ जादा पावर होड़ बनने की कोशिश करते है यह बात एंजला ने भी realize की थी और इसके बाद उसने mirror के सामने इस तरीके से pretend करना छोड़ दिया सबजेक को change करने के लिए मिगेल गहता है क्या तुम्हें movie देखनी है एंजला बुछ थी कि हम कैसे देख सकते है मिगेल ने फिर उसे story बताना start किया वो गहता है कि एक family थी mother, father और उनका एक बेटा था एक दिन अचानक से बेटे ने अपने बेड़ से उठना बन कर दिया पहले तो parents को लगा था कि शायद school नहीं जाना चाहता तो उसने psychology से उसकी बात करवा है पर फिर भी बेटा मानने नहीं वाला था psychologist ने parents से का कि इस तरीके से आप pretend कीजिए कि सब कुछ चीज़े बहुत ही normal है बहुत दिन बीटे गए पर फिर भी अपने बेड़ से उठा ही नहीं father और mother ने फिर डिसाइड किया कि हम इसे लेकर कई vacation पर जाएंगे या लग-लग places वर घुमे गुमते गुमते एक जगावर मेला चल रहा था इस मेले में अपने बेटे को बेड़ बरी लेकर गए वहाँ पर एक लड़की से उसने बात कि वो लड़की भी उसके प्यार में बढ़ गए उनका बेटा फिर भी बेड़ से उठा ही नहीं उस लड़की को बहुत बुरा लगा और वो भी फिर बेड में रहने लगे ये बात देखकर सारे विलेज वालों को लगा कि शायद बीमारी कंटेजेस हो सकती है उन्हें यहाँ से बाहर निकाल दिया गया और भी थोड़े दिन बीथ गए एक रात आई जो बहुत ही ब्यूटिफुल थी मदर और फादर एक दुसरे की कंपणी एंजॉय कर रहे थे वो दोनों जंगल में गए और एक दुसरे के साथ इंटिमेट हो गए जब वो वापस आय तो उनका बेटा बेड़ से उठकर कही चला गया था उन दोनों ने अपने बेटे को ढूणने की बहुत कोशिश की पर उन्हें कही भी नहीं मिला एंजला बोशती है क्या इस स्टोरी की इंडिंग साड है मुझे तुमें क्यों सुना रहे हो मेगल उसे बता था कि मदर ने अपने बेटे को ढूणने की बहुत कोशिश की थी उसे मिला नहीं पर इस बात से ओखुश थी उसका बेटा इस तरीके से रह रहा था इस बात से ओट तंग आ चुकी थी उसे जो फिलिंग्स आ रही थी इस वज़े से उसे गिल्टी लग रहा था स्टोरी की तरह ही हमने आज जो भी किया ये गलत था हमें इसके बारे में गिल्टी तो लगेगा ही पर ये अब हो चुका है इसके बारे में जादा सोचना सही नहीं इसके बाद अगर हम फिर से कभी मिले तो तुम मुझे इग्नोर कर दोगी तुम्हें गिल्टी तो लगेगा पर यही करना सही होगा इसके बाद थोड़ी दिर में मिगेल को किसी का आवाज आया उस आदमी को बुला कर कहता है कि प्लीज मेरे फ्रेंड को कॉल करो मैं यहाँ पर फर्स चुका हूँ थोड़ी दिर में मिगेल का फ्रेंड भी वहाँ पर पहुँझ गया जिस तरीके से मिगेल ने कहा था कि तुम मुझे अंदेखा करकर यहाँ से चली चाओगी उसी तरीके से एंजला यहाँ से चली के जाने से पहले एंजला ने उसे का कि यह सिर्फ एक incident था इसी तरीके से मैं उसे treat करूँगी मुझे इसके बारे में कोई भी बुरा नहीं लगईगा यह सिर्फ उसके लिए एक experience था इसी के साथ यह movie end हो जाती है अगर हम इस तरीके की hangout movies देखे तो इसमें सिर्फ character को और भी जादा जान देना उनके साथ conversation enjoy करना यही सिर्फ एक point होता है तो इसे type की आज खिया हमारी movie थी अगर आप को explanation अच्छा लगा तो प्लीज इसे like और comment ज़रूर कर दीजेगा मैं बहुत सारे movies लेकर आते रहता हो तो प्लीज इस channel को subscribe कर दीजे और बेल notification icon दान में मन भूलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एक new movie के साथ तब तक लिए thank you और आप अपने आपका खैल रखिया